नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sumit srivastava और हर शुक्रवार की तरह मैं आज आप लोगों के बीच में हूं life insurance इंडस्ट्री से रिलेटेड एक नया वीडियो लेके। दोस्तों, पिछले वीडियो में आप सब लोगों ने बेहतरीन रिस्पांस दिया। पांच दिन में पच्चीस हजार से ज्यादा life insurance agents ने पिछले वीडियो को देखा और जबरदस्त उसका रिस्पांस आया और बहुत सारे आप लोगों के कमेंट्स आए और आप सारे लोगों की जिंदगी में उस वीडियो के माध्यम से हम कंट्रीब्यूट करने में सफल रहे। आज के इस वीडियो में भी पिछले वीडियो के आगे चलते हुए मैं आप लोगों को बताने वाला हूं तीन ऐसे स्टेप्स के बारे में, तीन ऐसी चीजों के बारे में जिन चीजों के बेस पे ही life insurance इंडस्ट्री में सफल या असफल insurance एजेंट्स की कैटेगरी डिफाइन होती है। यानी कि ये तीन ऐसी चीजें हैं जिस जो किसी भी insurance एजेंट में अगर नहीं है तो वो असफल हो सकता है, और अगर ये है किसी insurance एजेंट में तो गारंटी है आपकी सफलता की, सूनर और लेटर आपकी जिंदगी में आपको सफल होना ही होना है। तो क्या है ये तीन चीजें, आइए वन बाय वन जानते हैं। पहली चीज, सबसे पहली चीज है दोस्तों स्पेसिफिकली ट्रांसपेरेंसी। शायद इस ट्रांसपेरेंसी से भी पहले मैं कॉन्टिन्यूटी बोलता, बट पहले ट्रांसपेरेंसी को क्यों रखा यह मैं आप लोगों को बताता हूं। दूसरे पॉइंट में हम कंसिस्टेंसी को भी डिस्कस करेंगे। ट्रांसपेरेंसी, सी हम सारे लोग life insurance कंसल्टेंट हैं और life insurance कंसल्टेंसी में जो फेज आ रहा है, जो इंडिया में insurance कंसल्टेंसी का फेज आ रहा है, एडवाइजरी का जो फेज आ रहा है, उसमें यह बहुत जरूरी हो जाता है कि आप अपने कस्टमर के साथ पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट हो। जितने ज्यादा ट्रांसपेरेंट होके आप चलेंगे उतना ज्यादा एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप आपका आपके क्लाइंट के साथ डेवलप हो पाएगा। हमारे पास कई सारे life insurance एजेंट जो bima gurukul insurance expert course में आते हैं या मेंटरशिप प्रोग्राम में आते हैं, उन सब लोगों के बहुत सारे फीडबैक्स आते हैं। उन फीडबैक में से कई फीडबैक होते हैं जिसमें insurance एजेंट कहीं ना कहीं इस चीज को लेकर रिग्रेट कर रहा होता है कि उसने अपने क्लाइंट से कोई स्पेसिफिक चीज छुपाई और उसका इंपैक्ट ये हुआ कि या तो क्लेम के टाइम पे या फिर क्लाइंट जैसे ही अवेयर हुआ, किसी और ने उसको अवेयर किया, उस वक्त पे इस एजेंट के लिए परेशानियां क्रिएट हो जाती हैं। तो हमेशा याद रखिए दोस्तों, हम एक लॉन्ग टर्म पैसिव इनकम के फेज में हैं, यानी कि हमारा जो प्रोफेशन है वो पैसिव इनकम का फेज है। आप आज जो काम करते हो उसके ऊपर आपको जो इनकम मिलती है वो क्लाइंट जितने साल पॉलिसी चलाएंगे उसके ऊपर इनकम मिलती है और धीरे धीरे आपकी एक्टिव इनकम से ज्यादा बड़ी आपकी पैसिव इनकम हो जाती है। ऐसे वक्त में बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी किसी पुरानी गलती की वजह से, किसी छोटे लालच की वजह से आपकी एजेंसी के ऊपर बात नहीं आनी चाहिए। तो उसके लिए क्या करना है, try to be transparent with your customer. जितनी मैक्सिमम इंफॉर्मेशन आप शेयर कर सकते हैं कीजिए। financial अंडरराइटिंग से रिलेटेड मैक्सिमम इंफॉर्मेशन अपने क्लाइंट के साथ डिस्कस कीजिए कि क्या एक्चुअल में financial अंडरराइटिंग की गाइडलाइंस है। मेडिकल अंडरराइटिंग से रिलेटेड अगर वो उनका वेट ज्यादा है, अगर उनको कोई भी मेडिकल डिसीज है, कोई भी ट्रांसप्लांटेशन हो रखा है, कोई भी मेजर ऑपरेशन सर्जरी हुई है, इन सारे केसेस में उनको एजुकेट कीजिए, उनको बताइए, उनके साथ ट्रांसपेरेंट रहिए कि एक्चुअल में class one class two extra लग सकता है, बट आपके केस में हम प्रपोजल फॉर्म में डिटेल मेंशन करके ही चीजों को आगे बढ़ाएंगे। Try to be ethical, try to be transparent with your customer. तो अगर ये एक गुण आपने अपने अंदर समावेश इसका कर लिया तो गारंटी है कि आप सफल होंगे ही होंगे। दूसरा पॉइंट वो है consistency. Are you consistent? Think about it. Consistency का रियल मतलब क्या है? रियल मतलब है कि कुछ ऐसा हमारी जिंदगी में सेटअप हो जाए कि हमारी वो आदत बन जाए, टू क्रिएट अ हैबिट। आप किसी भी चीज में कंसिस्टेंट कब होते हो? फॉर एग्जाम्पल, आप रोज सुबह उठते हो, ब्रश करते हो, करते हो या नहीं करते? क्या आपको उसका कुछ पेन फील होता है? नहीं फील होता। आप ब्रश करते हैं, आप कॉम करते हो या नहीं करते? आप कॉम करते हो, आपको उसका कोई पेन फील नहीं होता। आप बाहर निकलते हो, कपड़े पहनते ही पहनते हो, आपको उसका कोई पेन फील नहीं होता। तो होता क्या है, ये सारी की सारी चीजें आपकी हैबिट्स में शामिल हो चुकी हैं। आप कंसिस्टेंट इन सब चीजों में इसीलिए हो सके क्योंकि आपकी हैबिट्स में ये सारी की सारी चीजें आ गई। क्यों ना हम सारे लोग अपनी जिंदगी में एक नई हैबिट डेवलप करें, और अगर ये हैबिट आपने डेवलप कर ली तो आपकी जिंदगी में कंसिस्टेंसी अपने आप आ जाएगी, आप कंसिस्टेंट अपने आप हो जाएंगे। ये है जैसे हमारे लिए ब्रश करना जरूरी है, जैसे हमारे लिए कॉम करना जरूरी है, कपड़े पहनना जरूरी है, खाना खाना जरूरी है, उसी तरीके से, और ये हमें कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट के बिना होता चला जाता है, उसी तरीके से अगले इक्कीस दिन के लिए एक काम करिए जिससे आपकी वो हैबिट डेवलप हो जाए, और वो है हैबिट ऑफ प्रोस्पेक्टिंग। यानी कि प्रोस्पेक्टिंग को कंटिन्यूटी में लेके आना है। कंसिस्टेंसी किस चीज की क्रिएट करनी है? प्रोस्पेक्टिंग की। एक insurance एजेंट के सामने सबसे बड़ा सवाल, चाहे वो नया insurance एजेंट हो चाहे वो पुराना insurance एजेंट हो, सिर्फ एक सवाल होता है कि मेरे पास प्रोस्पेक्ट नहीं है, नई लीड्स कहां से लेके आऊं, नए लोगों से मैं कैसे मिलूं, अगले दिन उठ के मैं जाऊं कहां। ये सवाल का जवाब छुपा हुआ है इस कंसिस्टेंसी की हैबिट में, जो कि है प्रोस्पेक्टिंग की हैबिट। डेली आपको एक कसम खा के निकलना है कि आप कम से कम दस नए लोगों के नंबर लेके ही घर में आओगे। तो डेली दस लोगों के नए लोगों के नंबर लेके आओ, इक्कीस दिन में दो सौ दस लोगों के नंबर लेके आओ, उसको आदत बना लो। जैसे ब्रश करना जरूरी है, मुझे ये करना ही करना है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, इक्कीस दिन अगर आपने ये प्रैक्टिस कर ली ना, बाईसवें दिन से आप देखोगे, कहते हैं इक्कीस दिन अगर कोई स्पेसिफिक चीज हमने कर ली, बाईसवें दिन वो हमारी हैबिट बन जाती है। तो अपनी जिंदगी में कंसिस्टेंसी क्रिएट करने के लिए और प्रोस्पेक्टिंग की हैबिट को डेवलप करने के लिए सिर्फ इक्कीस दिन के लिए दस प्रोस्पेक्ट डेली, दस नए नंबर डेली ये आपको क्रिएट करने हैं। और नए नंबर्स नहीं, वो लोग जिनसे आप मिल के वापस आओगे, रियल प्रोस्पेक्ट्स की मैं बात कर रहा हूं, चाहे वो कोल्ड कन्वासिंग के थ्रू हो या किसी भी तरह से हो, ठीक है। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, वो है एक्शनेबल एजुकेशनल कम्युनिकेशन। मैं दोबारा रिपीट करता हूं, एक्शनेबल एजुकेशनल कन्वर्सेशन या फिर कम्युनिकेशन आप कह सकते हो। तो तीन चीजें आ गई। कम्युनिकेशन लास्ट से पकड़ते हैं, कम्युनिकेशन कैसी कम्युनिकेशन? ऐसी कम्युनिकेशन जो कि एजुकेशनल हो। तो समझ में आया एजुकेशनल कम्युनिकेशन। तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको जो कम्युनिकेशन करनी है कस्टमर के साथ रेगुलर बेस पे, वो एजुकेशनल कम्युनिकेशन होनी चाहिए। और उससे पहले मैंने एक शब्द लगा दिया एक्शनेबल, यानी ऐसी एजुकेशनल कम्युनिकेशन जिसके बेस पे कस्टमर एक्शन ले सके, जो उसे एक्शन लेने में सपोर्ट करे। तो आपको ऐसा सिस्टम डेवलप करने की जरूरत है। जब मैं बात करता हूं एक्शनेबल एजुकेशनल कम्युनिकेशन की, तो मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि एक ऐसी कम्युनिकेशन का सिस्टम डेवलप करें, एक ऐसा ऑटोमेशन का सिस्टम डेवलप करें कि आपके क्लाइंट को रेगुलर बेस पे एजुकेशनल कम्युनिकेशन आपकी तरफ से होते रहे और आपके क्लाइंट को पता भी ना हो बट वो कहीं ना कहीं एक्शनेबल हो, यानी कि उसे एक्शन लेने में सपोर्ट करने वाली एजुकेशनल कम्युनिकेशन होनी चाहिए। आपके डाउट्स को खत्म करने के लिए थोड़ा सपोर्ट कर देता हूं। फॉर एग्जाम्पल, आपको पता है कि कोई भी मार्केट में चेंज आने वाला है, insurance इंडस्ट्री में कोई चेंज आ रहा है। Let's take an example कि LIC का आईपीओ आने वाला है, ठीक है। अब एक चीज हुई कि हमने सिंपल कम्युनिकेशन में एंटर कर गए और हमने क्या किया, हमने सारे के सारे क्लाइंट्स को बहुत सारे मैसेजेस जो आते हैं या जो इमेजेस आती हैं वो फॉरवर्ड करनी शुरू कर दी। नहीं, लिस्ट लेके बैठिए और सारे क्लाइंट्स को बिल्कुल क्लियर माइंडसेट के साथ कि आप पॉलिसी बेचने के लिए कॉल नहीं कर रहे, आप किस लिए कॉल कर रहे हैं, एजुकेशनल कम्युनिकेशन के लिए फोन कर रहे हैं। हाँ, वो एक्शनेबल है तो वो एक्शनेबल अपने आप काम करेगा। आप क्या कर रहे हो, एजुकेशनल कम्युनिकेशन के लिए कॉल कर रहे हो। ध्यान से सुनना बात को, जरूरत पड़े वीडियो को दोबारा देखना, बहुत बहुत अंदर की बात है। एजुकेशनल कम्युनिकेशन दिखा रहे हो आप कि एजुकेशनल कम्युनिकेशन मैं कर रहा हूं, but at the end of the day आप अपनी पॉलिसी लेने के लिए एक्शनेबल कंटेंट दे रहे हो जिससे कि उसे सपोर्ट मिल रहा है, वो एक्शन ले सकता है। क्या क्या चीजें होती हैं इसमें थोड़ा ध्यान से समझना, बताता हूं। आपने क्या किया, कॉल लिस्ट अपने सारे के सारे कस्टमर्स की लिस्ट निकाली और कॉल करना शुरू किया। नमस्कार सर, मैं और उन्होंने बोला हाँ बताइए सुरेश जी कैसे हैं आप? सर बहुत बढ़िया सर, सब आप आपकी विशेष हैं सर, दुआएं हैं, ईश्वर का आशीर्वाद है और सब बहुत बढ़िया चल रहा है। अच्छा सर, मैंने आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट एजुकेशनल कम्युनिकेशन के पर्सपेक्टिव से कॉल किया है सर। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि insurance इंडस्ट्री में एक मेजर चेंज आ रहा है और सो एंड सो चीज आने वाली है। फॉर एग्जांपल LIC का आईपीओ आने वाला है। अब आपने कम्युनिकेशन की और उस कम्युनिकेशन को वहीं खत्म कर दिया। आपने ये नहीं बोला कि एक चीज आप कीजिए। सर मैं आपकी नॉलेज में डालना चाहता था, नया प्लान आया, रेट्स में चेंजेस आए, अभी आप सब लोगों को पता होगा जीवन शांति और जीवन अक्षय के जो रेट्स हैं उनमें मार्जिनल डिफरेंस आए और थोड़े से रेट्स इंक्रीज कर दिए गए। इसकी इंफॉर्मेशन सारे कस्टमर्स को, अगर आपके पास पांच सौ कस्टमर्स हैं, क्या उन लोगों को फोन पे बताई गई? बताओ, आपको ये लगता है ये क्लाइंट सिंगल प्रीमियम वाला है या नहीं है, ये रेगुलर प्रीमियम वाला है या नहीं है, ये लेगा या नहीं लेगा, इसने तो पॉलिसी को सरेंडर करा लिया, इसने तो पॉलिसी का प्रीमियम ही पे नहीं किया है, ये तो ऑलरेडी गले तक पूरी तरीके से पैक है, इसके ऊपर तो लोन है, इसने तो lic policy के ऊपर ही लोन ले रखा है। ये सारी चीजें आपके दिमाग में चलती हैं, बट आपको इसे यहां पे नहीं लगाना कि क्लाइंट क्या करेगा, आपको जजमेंटल नहीं होना, आपको क्या करना है, एक्शनेबल एजुकेशनल कम्युनिकेशन करनी है और सिंपली सबको फोन करके आप बता दीजिए पांच सौ लोगों को, किसी को भी पॉलिसी लेने के लिए पुश मत कीजिए। आपको नहीं पता उन पांच सौ में से किसकी फैमिली में पैसा है जो इकट्ठा सिंगल प्रीमियम है आपके पास आ जाएगा। आपको नहीं पता कि आपकी इस कम्युनिकेशन के बेस पे कोई क्लाइंट पॉलिसी लेने के बारे में सोच रहा था, आपने इस पॉलिसी के लिए कॉल किया, इस एजुकेशनल कंटेंट को देने के लिए कॉल किया और उसने सामने से आपको पॉलिसी बता दी। आपका पर्सपेक्टिव क्या है? insurance एजेंट के साथ इश्यू क्या आता है, वो पॉलिसी बेचने के लिए ही कॉल उठाता है। नहीं, एजुकेशनल कंटेंट देने की कोशिश कीजिए, ऐसी इंफॉर्मेशन देने की कोशिश कीजिए जो कि उसकी जिंदगी पे इंपैक्ट डालती हो। कवरेजेस के ऊपर बात कीजिए, ऐसी चीजों के ऊपर बात कीजिए जो चीजें लोग उसको नहीं बता रहे, क्लाइंट को नहीं बता रहे। जब उन चीजों को लेके आप एजुकेट करते हो अपने कस्टमर को, बजट से रिलेटेड जो गाइडलाइंस आई उसके ऊपर एजुकेट करते हो कस्टमर को, मैसेजेस भेज के नहीं, लोग थक चुके मैसेजेस से, कॉल करके पर्सनल रिलेशनशिप डेवलप करते हो, गारंटी है कि आपको सक्सेस मिलनी ही मिलनी है। तो तीन चीजों के ऊपर हमने बात की, ये तीनों चीजें मैं आपको रिपीट करता हूं, बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं। कई सारे लोगों ने nine zero six nine zero six two zero four zero पे लास्ट टाइम हाई का मैसेज किया, उनको एक मैसेज भी रिसीव हो गया और हमने आपको बता भी दिया कि आपको हमारी तरफ से अपडेट्स और चीजें आते रहेंगी। बट कई लोग क्या गलती कर रहे हैं, nine zero six nine zero six two zero four zero के ऊपर हाई का मैसेज तो कर देते हैं, बट साथ ही साथ उस नंबर को सेव नहीं करते। अब आपने नंबर नहीं सेव किया और हाई लिख के छोड़ दिया तो पता है क्या होगा, हम कितने भी मैसेज आपको भेजते रहे ब्रॉडकास्टिंग के थ्रू, आपको रिसीव होंगे ही नहीं। कोई भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिस कर जाएंगे, कोई इंपॉर्टेंट पी डी एफ होगा मिस कर जाओगे, पता नहीं कितनी चीजें मिस कर जाओगे। तो nine zero six nine zero six two zero four zero अभी चेक करो अपने मोबाइल में, सेव है या नहीं है, और सेव अगर है तो व्हाट्सएप पे जाओ, हाई लिख के भेज दो, कंफर्म हो जाएगा कि आपने हमारे पास वो हाई लिख के भेजा हुआ है। ठीक है, चलिए तीन पॉइंट जल्दी से रिपीट कराता हूं। पहला क्या था? ट्रांसपेरेंसी, दूसरा क्या था? कंसिस्टेंसी, और तीसरा क्या था? Actionable educational communication. इन तीन चीजों के ऊपर दोस्तों काम कीजिए, मैं गारंटी देता हूं Over a period of next six months आप अपनी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव देखेंगे और इस बदलाव की जिंदगी में आगे बढ़ते हुए मैं तो आपके साथ हूं ही, जो कि हर शुक्रवार को life insurance एजेंट के लिए नए नए वीडियो लेके आता रहता है। मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे सारे वीडियोस आपके लिए बहुत यूजफुल रहते होंगे और अगर ये वीडियो यूजफुल हैं तो जरूर अपने जितने भी अपने ब्रांच के ग्रुप हैं उनमें ये वीडियो फॉरवर्ड कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो जरूर चैनल को कर लीजिए और मैक्सिमम लेवल पे फॉरवर्ड कीजिए दोस्तों, क्योंकि कहीं ना कहीं पूरी की पूरी insurance इंडस्ट्री में ये कंट्रीब्यूशन की अगर आपकी फीलिंग होगी तो ईश्वर देख रहा है आपके कंट्रीब्यूशन को। आपके आज किए गए किसी भी कंट्रीब्यूशन का कहां आपको फल मिलेगा इसका अंदाजा भी अभी आप नहीं लगा सकते हैं। तो चलिए अगले शुक्रवार शुक्रवार को फिर से मुलाकात होगी एक बेहतरीन वीडियो के साथ, एक बेहतरीन टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye and God bless you. Thanks lot.